आज धंतेरस है अब धंतेरस के मौके पे सोने चांदी के आभुशन की खरदारी का भिश्यश महत माना जाता है और ऐसे में आप देखें कि अभी हम सोने की दुगान में मौझूद हैं यहां पे ग्राहकों की भीर उमर पड़ी है और जो ग्राहक पहले से ही जो बुक करा रखे हैं वो सोने चांदी की आभुशन की खरदारी करने के लिए शोरूम में पहुँच गये हैं देखें कि किस तरह से जो लोगों में उस साथ दिख रहा है लोग यहां पे खरदारी करने के लिए पहुच रहे हैं और निश्चित तोर पे आज धंतेरस के मौके पे सोने चांदी की आभुशन की खरदारी का जो महत बताया गया है और इसी का नतीजा है कि जो महिला है जो पुरूस है जो ग्राहक है वो सभी लोग खरदारी करने के लिए यहां पे पहुचे हुए है और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि रधानी पटना में सिर्फ पंद्रो सो करोर से ज्यादा का का कारोबार हो सकता है ग्राहकों की बात के तो सुबह से ही लाइन लगी है ग्राहकों की हम लोग खुद आठ वज़े से स्टोर में उपलब दो रखेंगे ताकि ग्राहकों को परसानी ना हो सब काम अराम से हो सके कुछ लोग भीर से बचने के लिए पहले से booking भी करवा चुके हैं कि भीर ना मिले पहले से पसंद कर ले क्योंकि आज के दिने पसंद करना बहुत मुश्किल है जैसे आप देख सकते हैं बहुत भीर है इस्टोर में कि लोगों को टाइम नी में पसंद करने के लिए खड़ीदारी कर रहा है कि सोझे चांदी के अभूसन के सांसां सोने के सिक्क्ये भी खड़ीदने का सुभ मुहुर्थ में शुब माना जाता है और एसे में 2000 के नोट बंध हो गए है लेकिन 2000 के चांदी के नोट भी देखने को यहां पर मिल रहा है चलिए हम सबसे पहले ग्राहक से भी बात कर लेते हैं कि आज अंटी धंतेरे से सोने चांदी के आभूजन की खरदारी का शुब माना जाता है क्या हम पीचिया लेंगे बेटा चांदी का सोने का सिक्का नहीं मेरे पास शिक्का है बेटा हम खाले के रिंग खरी द्यार करें र बहुत भी नहीं है थोड़ी महंगाई तो बर गई है बजट तो उतना नहीं है हर समान कॉस्टली है फिर भी आदमी को पूजा करना है अपना एक शगुन निभाना है तो वह तो करना पड़ेगा लोगों को यह मन्यता होता है कि आज के दिन पर यह तो अपना बिहार में मे दिच्वार अच्छा है सभी लोग है और संदर होने के बादो पता चलेगा ऐसे आपको अच्छा जनली तो लोग सिक्का से वरोद करतें अगर बरतन दो भी चलिक रहे हैं आपके पास तो पहले का चलता है कि धंतेरस का मौका है तो निष्ची तौरप की खरदारी का महत्व है उसी को लेकर के बजारों में रौनक देखने को मिल रही और जो कारोबार ही है उनिश्चीत तोर पे उमीद लगा रहें कि अच्छा कारोबार होगा सही होगी क्रिस नंदन के सांथ निरज कुमार एटवी भारत पटना